Center part are black in potato, called are black heart of potato disease. तो किसकी deficiency से हुई? Oxygen की deficiency से and temperature की deficiency से. तो ये disease जो है, वो ऐसी disease है, जो किसकी कमी से होती है? Oxygen की कमी के करण जो है, वो क्या हो जाती है? कोज हो जाती है. तो ये disease कैसी है? Non-parasitic, यानि की inanimate disease. Next disease की अपन इसके लिए बात करते है, environmental factor की. जो किसको कौज करते हैं? एक, disease को कौज करते हैं. ऐसे बहुत सारे environmental factor होते हैं, जो उसकी disease की लिए सबसे important role play करते हैं. जिसके अंदर होते है, environmental factor. तो सबसे पहले अपन बात करते हैं, जो अभी अपन समझ रहे थे, बार-बार, non-parasitic disease. उस parasitic disease की अपन और आगे बात करते हैं. तो इसमें next जो factor है, वो आता है temperature. Temperature. Temperature सबने सुनाई होगा, कि हर bodies के लिए, हर animals के लिए, हर human beings के लिए, हर plant body के लिए, एक particular temperature अगर suitable है, तब तक तो plant body, human body, animal body सब क्या कर जाती हैं? survive कर जाती हैं, लेकिन अगर temperature उससे ज़्यादा बढ़ जाता है, तो वो धीरे-धीरे plant body क्या करने लग जाती है, उसको tolerate नहीं करती है, उसके प्रति उसमें disease cause हो जाती है. तो normal average temperature की अगर हम बात करते हैं, तो 1 degree to 40 degree centigrade temperature are optimum. optimum, 1 degree to 40 degree centigrade temperature optimum for plant body. अगर हम 1 बात करें, 1 degree से लेकर के 40 degree centigrade temperature, तो एक plant body के लिए optimum temperature होता है, एक optimum temperature होता है, लेकिन अगर यही temperature, 0 degree centigrade, तो low temperature and above 200 degree centigrade temperature, above 200 degree centigrade temperature, तो किस काटेगरी में आए गाई है, higher temperature categories में, low temperature भी एक plant body के अंदर किसको कौज करता है, एक disease को कौज करता है, और higher temperature plant body में भी क्या करता है, एक disease को कौज करता है, अब कैसे करता है, यह मैं आपको explain कर देती हूँ, कि अगर temperature विलकुल low temperature होता है, means 0 degree से और below, अगर आपन बात करें, minus 4 degree centigrade temperature की, तो 4 degree centigrade temperature या 0 degree से कम temperature अगर होता है, तो plant body के अंदर पाए जाने वाले tissue, और tissue के अंदर present water होता है, जैसे अपन जाइलम की बात करें, जाइलम किसका conduction करता है, water conduction, जाइलम किसका conduction करता है, water conduction का, वोटर का conduction करता है तो water conduction is blockage जो water का conduction है उसके अंदर धीरे धीरे क्या बन जाएंगे ब्लॉक बन जाएंगे ब्लॉक उस ब्लॉक की वज़ा से water जो है वो क्या हो जाता है फ्रीज हो जाता है वोटर क्या हो जाता है फ्रिज हो जाता है यानि कि जो टिर्शू होते हैं उनके अंदर इस जाईलम के पार्ट से अंदर उनकлекशन अंदर अबॉटर रॉटर Gнут Q left एक सेल से दूसरी सेल के बीच जो कंजक्शन होता है वो कंजक्शन गैप बढ़ जाता है और कंजक्शन गैप के बढ़ने की वज़े से धीरे-धीरे प्लांट बोड़े में क्या हो जाती है अपने अप ऑटमेटिकली फ्रेजिंग बोड़ी होने की वज़े से उस प्लांट ब को उसी परकार से आपने बात करें हाये टेमपरेचर की अगर टेमपरेचर बहुत हायर होता है तो हाय टेमपरेचर और लो कॉझे इर विल्टिंग डिजेज। किसको कॉझ करता हैंगे विल्टिंग कॉज हो जाता है तो हम क्या कह सकते हैं कि higher temperature as causes dehydration and so are plant wilting जैसे जैसे plants के अंदर wilting बढ़ती है तो plant के लोग टिशू होते हैं उनके अंदर water की कमी के कारण permanent wilting start हो जाती है और वो देखने में किसकी जैसे लगती है एक disease की जैसे लगती है तो जो temperature है वापस अपन इसी topic पर आ जाते हैं एक बार कि non जो pathogen है वो two types के होते हैं एक होते है non parasitic एक होते है parasitic तो जो non parasitic है उनकी बात अपन करते हैं तो non parasitic without pathogen or cause disease first factor are temperature and next factors की बात अपन बात करें तो oxygen जिसके लिए मैंने आपको थोड़ा सा explain कर दिया थोड़ा और बता देती हूं कि oxygen जो है उसकी deficiency भी किसको cause करती है एक disease को cause करती है और धीरे धीरे क्या हो जाती है उसकी oxygen की कमी के करण जो disease होती है plant body जो होती है उसके अंदर जो tissue होते है उनकी death हो जाती है यानकी oxygen की कमी के करण प्लांट के जो tissue होते है उनकी जो death होती है वो क्या कलाती है necrosis so called our necrosis तो हम क्या कहेंगे oxygen deficiency are called plant bodies in necrosis तो second जो अपना points है temperature के अरावा next point अपन लेते है इसके अंदर deficiency of oxygen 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 की deficiency बेसे के लिए मैंने थोड़ा साबको पहले discuss कर चुकी हूं कि oxygen की deficiency होने पर भी plants body के अंदर खुब सारे disease घौजेज होती है जो without किसी pathogen के कान होती है इसलिए यह so called our non-parasitic disease या inanimate disease एक बार मैं आपको वापस repeat कर देती हूं इसके लिए कि जो plants हैं जो microbes हैं जो fungus हैं जो plants हैं उन plants में होने वाले जितने भी pathogen होते हैं जो इनके अंदर disease कोज करते हैं उनके लिए कि जितनी भी plants है उनको we all mieć crops जो होते हैं सुख मजयीव जो होते हैं वह भी diseases कोज करती हैं जो fungus होती है वह बहीं जीक करते हैं और सारे pathogen जो जो है किसमें डीजीश कोज करते हैं Plant pathology में constit própria फेटे उलोजी मेंस क्या होते हैं और अपने जो आज का टौपिक था आपना वह कि वाल मैंन फोकस था कि plant pathology के अंदर हम किसके study करते हैं किसके scientist ने इसके definition दी definition में उन्होंने अपने topic में क्या क्या समझाया फिर next अपना topic था plant disease की I just mean plant disease क्या है plant disease किनकिन f affirm us allows होती है और plant disease के लिए कितने टॉटल factor यूज होते हैं एक एक्स्टा जो factors है मुझ है वह किस वेजयानीक नहीं दिया और नेक्स आते हैं है classification pathogen की तो pathogen के classification के लिए आपने थोड़ा साथ discuss किया है इसके बारे में कि एक होते है non-parasitic disease और एक non-parasitic pathogen और एक होते है parasitic pathogen तो जो parasitic pathogen है उनके लिए अपने next topic में discuss करेंगे आज के topic में अपने non-parasitic disease में भी अपने खूब सारे ऐसे symptoms होते हैं environmental factor होते हैं जो non-parasitic होते हैं लेकिन फिर भी हो क्या कोज करते हैं एक disease कोज करते हैं so like a example deficiency of oxygen like example deficiency of oxygen या increasing of oxygen and higher temperature and lower temperature and next जो points हैं इनमें आपने और points की बात करेंगे तो जैसे water vapor water vapor zinc है magnesium है calcium है potassium है nitrogen है and magnesium है इसारी जो pathogen है वो कैसे है non-parasitic है ता इन सबकी deficiency से भी या इनकी efficiency से भी क्या कोज होती है non-parasitic disease जो है वो कोज होती है non-parasitic disease non-parasitic disease इन pathogens की द्वारा जो non-parasitic pathogens हैं उनकी द्वारा कोज होती है अपन इसके अंदर एक topic और detail से ले ले लेते हैं जैसे water vapor water vapor भी आपने नाम सुना होगा कि water vapor भी जो है वो एक ऐसा points है जिसके द्वारा क्या कोज होती है water vapor के रूप में अपन moisture की बात भी कर सकते है water vapor में ही moisture water से related जितने भी factor है वो सारे इसमें आएंगे इसी की साथ आपन जैसे moisture moisture जब बढ़ जाती है तब भी disease कोज होती है जैसे fungus जैसे अपन winter season की बात करें तो winter season में जैसे ही focus start season start होता है तो फोग बढ़ने से जितने भी wheat होती है बारले होती है या mustard होती है या फिर अपन बात करें scissor की तो इन में से सबसे important है जैसे brassi case family में से mustard जैसे poesy family में से wheat और barley ये ऐसे plants होते हैं जिनके उपर इस water vapor की कारण क्या cause हो जाती है disease cause हो जाती है जैसे आपन आगी इस के बार में बहुत detail से study करेंगे लेकिन आपको मैं यह एक example के form में बता रही हूं कि जैसे आपन बात करें wheat की और wheat में disease cause होती है rust disease और rust अपने आप में क्या है एक fungi तो जो fungus है वो भी क्या disease को cause करती है wheat के अंदर water vapor की कारण जो एक moisture के form में है तो moisture के कारण उस fungus भी क्या cause हो जाती है उस fungus से क्या cause हो जाती है rust disease cause हो जाती है चलो आज के topic आपन इतना ही बहुत है next आपन next class में देखते हैं कि parasitic disease क्या होते हैं एक तरीके से important topic है एक तरीके से excited topic भी है क्योंकि आप सब लोग इस चीज़ को देखते हो कि पहतो सबने नाम ही सुना है कि यह रोग है वो रोग है लेकिन कभी कोई यह जानने की causes नहीं करता कि कौन सा रोग किसके कारण cause होता है तो चलो आपन अगले वाले topic में जो है इसको decide वो करेंगे clear करेंगे कि non-parasitic और parasitic दोनों में क्या differentiation है और किस तरीके से वो disease cause करते हैं thanks आज के topic के लिए करते हैं